जैरिक जंक्षन पर आप देख रहे हैं गोवा का पार्ट टू नमबर 11, हिल्टोब नाइट क्लब ये गोवा के सबसे पुराने पार्टी स्थानों में से एक है सही मायनों में ये कलब नहीं है बलकि पार्टी करने की ये फुब्चूरा जगा है जहां खुली हवा में चमकदार और रंगीन सजावट के साथ आप पार्टी का मज़ा ले सकते हैं नमबर 12, मंडरेम बीच पनजी से 32 किलोमेटर उत्तरी गोवा के एक छोटे से गाउ मंडरेम में इस्तित ये बीच समुदरी तट पर चपोरा नदी से लेकर अराम बोल बीच तक फैला है मचली व्यापारियों के लिए ये बेहदी खास तट है अरब सागर की लहरों के साथ आप यहां नारियल और ताड के पेड़ भी काफी संक्या में देख पाएंगे इस बीच पर योग सीखने और अभ्यास करने के लिए भी लोग आते हैं ये कलब नाइट लाइफ में शुमार एक बेहत पूसूरत कलब है और ये शांदार डीजे साउंड को होश्ट करता है जो म्यूजिक के साथ साथ यहां के माहौल को मदमस्त कर देता है यहां सभी तरह के साउंड सिस्टम है जो आपको डांस फ्लोर पर जाने के लिए मजबूर कर देगा यहां आप स्वादिष्ट भोजन के साथ विभिन परकार की ड्रिंग भी ले सकते हैं नमबर 14 कलंगोट बीच पनजी से 15 किलोमेटर उत्तरी गोवा में कलंगोट में इस्चित यह एक लोग प्रियतट है इस तट का नाम कोली गुट्टी सब्द से पड़ा है जिसका अर्थ है मचवारों की भूमी यहाँ अनेक रिजोर्ट तथा कोटेज भी हैं यहाँ विभिन परकार की गतीविधिया देखने को मिलेगी जैसे की एक गतीविधि आपके सामने है बागा से केंडोलिम तक फैला यह उत्तरी गुवा का सबसे लंबा बीच है यहाँ आकर भी आप वाटर स्पोर्ट्स, पैरासिलिंग, वाटर सर्फिंग, जैट स्किंग, इत्यादी खेलों का मज़ा ले सकते दोस्तो कलब तो बहुत है गोवा में, पिछले पार्ट में आफ काफी देख चुके हैं, लगबख सभी कलब सेम ही हैं, तो अब बात कर लेते हैं कसीनो की भी, क्योंकि कसीनो भी यहाँ बहत खूबसूरत हैं, कसीनो भी बहुत है यहाँ लेकिन कुछ खास कसीनो पर ही हम न तो नमबर 15 पर लेते हैं बिग डैडी कसीनो इस कसीनो में अंतराष्टे रूप से बड़े गेम जैसे अमेरिकन रूले ब्लैक जैक पोकर बेकार्ट आधी गेम खेले जाते हैं जहां पर पेशेवर साही और सोक्या खिलाडी अपनी किसमत आजमाते हैं 24 घंटे चलने वाले इस कसीनो में 110 गेमिंग टैबल हैं ये 900 गेमिंग पदो और विभिन स्वचालित मसीनों का घर है ये कसीनो पंजी में मंडोवी नदी के बीच में एक शिपर इस्थित है जहां बोट से जाया जाता है और इस खूबसूरत कसीनो में रस्टोरेंट और बच तरी गोवा का ये बीच बाकी बीचों से अलग और खूबसूरत है आसपास के हरे बरे पेड और तट पर फैली सफेद रेद इस जगे को और भी खूबसूरत बनाती है यहां विदेशी सैलानियों की भीड देखने को मिलती है जो खास तोर पर स्विमिंग के लिए आते हैं दोस्तो समुनरतट या बीच तो आप बहुत देख चुके पिछले पार्ट में भी देखे हैं गोवा का समुनरतट 101 किलोमेटर लंबा है जिसमें कुछ बीच शांत है और कुछ बीड भाड़ वाले हैं कहीं कहीं पर कोटेज भी हैं और कहीं विदेशी लोग कुछ सामान भ अधिया है अरे मसाज है मजा के हटो तुन से नहीं होगा यह देखो ऐसे करो ऐसे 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 ठीक है यह देखे और देखें बहुत ही खूबसूरत बोड़ी मसाज चल लाए यह क्या है अठा कूद रहे हो गया लगे रहो काम तो बढ़ी आया यार मसाज करने का मजा आता दोस्तो आगे और भी कुछ खूबसूरत जगे दिखाने वाला हूँ आपको दोस्तो समुदर तटो की सारी गतिवी दिया तो आपने देखी लिए है लेकिन पनजी का एक बीच और दिखाऊंगा जिसका रोचक तथे भी मैं आपको बताऊंगा लेकिन उससे पहले देखते हैं एक और कसीनो नमबर 17 कसीनो प्राइड पनजी में मडोवी नदी में एक शिप पर इस्थित ये भी एक शांदार और खूबसूरत कसीनो है यहां हाई टेक डिजिटल गेमिंग के साथ स्लोट मसीन भी है यहां सभी सुईधाओं के साथ आप डिलक्स कमरों में आराम कर सक तो चलिए एक और खास समुन्दर तट आपको दिखा देता हूं नमबर 18 डोना पॉला बीच गोवा की राजधानी पनजी में इस्थित इस जगे को प्रेमियों का स्वर्ग का जाता है और इसका नाम भारतिय वाइसराय की बेटी डोना पॉला डी मैनेजेस के नाम पर रख संगम भी होता है और यहीं पर है यह लोकल मार्केट जहांसे आप यहां की निशानी के तोर पर अपनी पसंद की चीज़ें खरीज सकते हैं दोस्तों इसी जगह पर फिल्म सिंगम के कुछ वाइट वाले सीन सूट की गए थे जहां अजदेवन लाइट उखाड़कर है न यह वही जगह दोस्तों बोलो है कुछ तो बोलो नमबर 19 मंडोवी और ज्वारी नदी पनजी के एक साइड में समुदर में गिरती हुई मंडोवी नदी को मांडवी महदाई महदेई या कुछ अन्यस्थानों पर गोमती नदी के नाम से भी जाना जाता है करनाटक और गोवा से होकर बहने वाली इस नदी को गोवा राज्जे की जीवन रेखा के रोब में वर्नित किया जाता है पनजी के दूसरी साइड में है जुआरी नदी इन दोनों नदियों का एक ही मोहाना है जो एक खुबसूरत भाग आपको दिखाता हूँ तो आईए चलते हैं उस आपको रोमान चित कर देगा दोस्तों आप यहाँ पर आएंगे और ना आएंगे तो आपको एक से बढ़कर एक खुबसूरती देखने को मिलेगी वो चाहे परियावरण की हो या कुछ और इस रोमान चक और साफ सुथरे और सुद्ध वातवरण में जब आप आते हैं और इस वाटरफॉल में जब आप नाते हैं तो आपको साफ सुद्ध पानी दिखाई देता है जिसमें आपको छोटी-छोटी मचलिया भी दिखाई देगी देखी कितना सुंदर नजारा है इन और यहां पहुचने के लिए लगभग 10-12 किलोमेटर टेक्सी से साफ सुत्री नदियों और हरे बरे जंगलों से होकर जाना पड़ता है वैसे आप यहां दो इंजन वाली ट्रेन से भी आ सकते हैं दो इंजन इसलिए क्योंकि पहड़ों की चड़ाई पर दो इंजन होना जर क्योंकि यहां की होपसूर्ती देखे बगेर आपकी गोवा ट्रिप अधूरी है तो मिलते हैं अगले वीडियो में ठेंक्स वार वाचिंग